आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। क्या Future Group के स्टॉक 20% तक ऊपर जा सकते हैं? आज के राइज का कारण क्या है, यहां पर डिस्कशन करेंगे और बाय की रिकमेंडेशन दिया है, होल्ड करने की रिकमेंडेशन दिया है Future Group के स्टॉक्स को। Please continue to hold all Future Group of the stocks in the current scenario. Supreme Court की नई डेट थी, उसके लिए क्षमा चाहेंगे, गलती से पिछले वीडियो में टाइपो एरर थी, जनवरी 13 की जगह जनवरी 11 है एक्चुअल डेट, तो उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं अपने सभी दर्शकों से। अब देखिए, तारीख के बाद तारीख मिलना कोई अच्छी बात नहीं है दोस्तों, और हमें अच्छे से याद है जब दामिनी के डायलॉग चले थे तो बहुत फेमस हुए थे मूवी में, शायद आप लोगों को तो मालूम नहीं होगा जो नए जनरेशन है, but this is one of the blockbuster movie of Sunny Deol ji. अब अगर हम बात करें यहां पर जो रीजन है राइज के लिए, वो प्राइमरीली इनका इंश्योरेंस बिजनेस का एग्जिट स्ट्रेटजी है। फंड्स चाहिए पेमेंट के लिए और पेमेंट के साथ में ऑपरेशन एक्सपेंसेस के लिए भी फंड्स चाहिए, तो इसके लिए बैंक्स चैलेंजेस प्रोड्यूस कर रहे हैं। अगर डील डिले होती है तो उनको एनपीए डिक्लेयर हो जाएगा दिसंबर एंड में। तो ये इस सब के चलते हुए थोड़ा सा नेगेटिवनेस आ रहा था, बट इन्होंने कल सॉल्यूशन डिस्कशन किया और सॉल्यूशन है selling their insurance business to Generali. Generali एक फॉरेन नेशनल कंपनी है, पहले यहां पर नियम था कि इसमें 49% तक स्टेक ले सकते थे, इसलिए जनरली इंश्योरेंस आर्म में 49% का स्टेक था। और इसके अलावा जो Future Group ने इसको होल्ड किया हुआ था वो अपना रिमेनिंग स्टेक यहां पर बेचने की बात कर रहे हैं, जो कि एक अच्छी बात चल रही है। Future Group stock का डिस्कशन एक्टिवली हो रहा है जनरल इंश्योरेंस, और जनरली यहां पर खरीदने के लिए तैयार है Future Retail को, फ्यूचर इंश्योरेंस का जो सेगमेंट है उसको। 51% स्टेक जो है इनके पास में प्लस अदर एंटिटीज के पास में है, इन्हें 75% अपना चाहिए 49 से, तो 26% का इंक्रीमेंट कर रही है जनरली, जिसका सारा का सारा स्टेक ये यहां पर Future Group के स्टॉक से खरीदने की बात हो रही है, जिसमें 30 बिलियन इंडियन रुपीस मिलेंगे यहां पर Future Group को। जो इंटरेस्ट पेमेंट ड्यू है दिसंबर 31 तक, उसको पे करने के लिए यूज किया जाएगा और यहां पर ये डिफॉल्ट नहीं होगा, जो कि एक अच्छी बात है। उसके बाद अगला पेमेंट जो आएगा तब तक शायद डील होने की काफी संभावना हो चुकी होगी, CCI का डिसीजन आ चुका होगा, एनफोर्समेंट डायरेक्टर की एक्टिविटी हो चुकी होगी, तो ये एक अच्छी प्रोग्रेस मानी जाएगी इनकी तरफ से। यहां पर अगर आज का एक्टिविटी देखते हैं तो देखिए आज शुरू से ही, ये कल रात की खबर थी तो हमने आपको वीडियो बना दिया था उस टाइम पर। यहां देखिए मॉर्निंग में ही अप मूवमेंट शुरू हो गया था, 48 रुपए से बढ़कर सीधा हाई गया 51 रुपए तक और अभी 50 रुपए के ऊपर चल रहा है, 3.6%। सबसे अच्छा जो मोमेंट चल रहा है वो है फ्यूचर कंज्यूमर में। फ्यूचर कंज्यूमर का स्टॉक अभी करीब करीब 7.5% के आसपास ट्रेड कर रहा है। यहां पर वॉल्यूम देखेंगे तो वॉल्यूम 34 लाख है Future Retail में, जनरली 10 लाख से 12 लाख एवरेज रहता है, आज अच्छा वॉल्यूम के साथ मूवमेंट दिखा रहा है। तो यहां पर बिलीव बढ़ता जा रहा है लोगों को कि आपका जो इनका डिसीजन है यहाँ पर सेल करने का, वो एक अच्छा बात है। देखिए एवरेज वॉल्यूम से ऑलरेडी पिछले 10 दिनों के एवरेज वॉल्यूम से 3 गुना वॉल्यूम बढ़ चुका है आज यहाँ पर, तो ये पॉजिटिव टेरिटरी में माना जाएगा इसको। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, हम छोटे वीडियो बनाते हैं ताकि आपको पूरा इंफॉर्मेशन मिले और हमारे दर्शकों का टाइम बच सके। अगर आपको क्वेश्चन है तो 70 के ऊपर अगर आपका एवरेज है तो एवरेज कर सकते हैं। अभी भी हमने 50 के नीचे खरीदने के लिए सबको सलाह दी थी। यहाँ पर चैनल का फैब ध्यान रखिए और please consult your financial adviser before investing in trading. जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।